नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूं आपके साथ अनामिका पांडे। पुनीता और प्रगति भी इस बुलेटिन में मेरे साथ हैं, लेकिन आपको पहले तस्वीर दिखाऊंगी क्योंकि आज 25 साल पूरे हो गए हैं करगिल को जीते हुए। भारतीय सेना ने जिस जाबाजी के साथ दुश्मनों को जवाब दिया था, आज उसको 25 साल हो गए हैं। हालांकि समय समय पर भारतीय सेना ये बताती रहती है दुश्मन को, पाकिस्तान को, कि कैसे हर वक्त भारतीय सेना तैयार है देश की रक्षा के लिए, देश के लोगों की रक्षा के लिए। लेकिन जिस तरह से करगिल विजय हुई थी और हमारे कई जवानों की शहादत हुई थी, आज उस शहादत को नमन किया जा रहा है और उन्हीं जाबाजों को श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करगिल पहुंचे हुए हैं। ये तीन तस्वीरें इस वक्त आपको हम दिखा रहे हैं और ये लाइव तस्वीर इस वक्त आपको दिखा रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को सेना के अधिकारी ये बताते हुए कि ये वो तमाम वीर सपूत हैं, ये समझाते हुए कि किस तरह के से हमारे देश के वीर सपूतों ने देश के लिए अपनी शहादत दी थी और आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी उन सभी को नमन करने के लिए विजय दिवस पर 25 साल करगिल को जीते हुए 25 साल पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इस वक्त वहां पर पहुंचे हुए हैं। अधिकारियों से बातचीत कर रहे हैं। हमेशा से हम देखते हैं कि प्रधानमंत्री का सेना के प्रति, हमारे देश के सैनिकों के प्रति जो सम्मान है वो समय समय पर हम देखते रहते हैं। फिर चाहे दिवाली का अवसर हो, कोई त्योहार का मौका हो, तो प्रधानमंत्री हमेशा ये चाहते हैं कि वो उन सैनिकों के साथ उस त्योहार को मनाएं जो त्योहारों के मौके पर अपने परिवार के साथ नहीं मना पाते हैं त्योहारों को, क्योंकि वो हमारी आपकी रक्षा में लगे होते हैं। और इसीलिए प्रधानमंत्री कहते हैं समस्त देशवासी मेरा परिवार है और सेना के जवान जो लगातार देश को देश को जो है देश की रक्षा करते रहे हैं, आज वो उन वीर सपूतों को नमन करने का वक्त है। और इस वक्त मेहमान हमारे साथ जुड़े हैं स्टूडियो से, यूके देवनाथ साहब हैं, ग्रुप कैप्टन इस वक्त हमारे साथ जुड़े हुए हैं स्टूडियो से, और मेजर जनरल एसपी सिन्हा साहब इस वक्त स्टूडियो से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। और भी मेहमान जुड़ेंगे, उनसे भी हम बात करेंगे, लेकिन जनरल सिन्हा पहले आपसे समझना चाहूंगी ये तस्वीरें में।
देखिए, ये बहुत मार्मिक दृश्य है। जो जिंदगी, जो शरीर है वो भगवान का आशीर्वाद है, उसको न्योछावर हमारे सैनिक कर देते हैं भारत माता की रक्षा के लिए। तो मार्मिक दृश्य है, लेकिन सबसे बड़ा महत्वपूर्ण चीज़ जो ये है कि जब प्रधानमंत्री जी जाके उस साइट पे और जाके वो सम्मान देते हैं बलिदान का, तो हमारा छाती जो है गर्व से फूल जाता है। भूतकाल में ऐसा नहीं होता था। सेना का मनोबल बढ़ता कैसे है? जब सेना को लगता है कि देशवासी उसको सम्मान करते हैं, उसके बलिदान का, का, का को रिस्पेक्ट करते हैं, तब सेना का मनोबल बढ़ता है। जब सेना जानती है कि प्रधानमंत्री खुद आके जो कारगिल का जो स्पॉट है वहाँ पे जाके वीरों को सम्मान कर रहे हैं, आदर दे रहे हैं, तब सेना का मनोबल बढ़ता है। सेना का मनोबल टूटता है जब छब्बीस इलेवन के बाद हिंदुस्तान की सरकार कोई एक्शन नहीं लेती है। जब कर्नल पठानिया को मिसाइल सेक्टर में पाकिस्तान पे गोली चलाने के लिए ए के एंटनी डिफेंस रक्षा मंत्री थे, वो जेल भेज देते हैं।
ऑपरेशनल ड्यूटी करने के लिए, मिलिट्री ड्यूटी करने के लिए एक फुल कर्नल को जेल भेज दिया जाता है। Disgrace, it's matter of disgrace for the country. और रक्षा मंत्री भेज रहा है। ये तो भगवान का शुक्र है कि मोदी सरकार आई और उसको जेल से निकाला गया। तो फर्क देखिए, हर एक दिवाली में मोदी जी दिवाली में ट्रुप्स के साथ दिवाली मनाते हैं। आप बताइए, हम लोग देश भारतवासी हैं, किसके साथ आदमी दिवाली मनाता है, या होली मनाता है, या बिहार में छठ मनाता है? परिवार के साथ। तो जब मोदी जी दिवाली में ट्रुप्स के साथ दिवाली मनाते हैं, इसका मतलब संदेश साफ है, मैं इस परिवार का सदस्य हूं, मैं इस परिवार के साथ हूं। कल पठानिया वाला कहानी भूल जाओ। और ये संदेश पाकिस्तान चीन को भी जाता है कि देश का प्रधानमंत्री जब सेना के साथ है तो हमारी तो फैंटम आर्मी है। 18,000 फीट पे 18 डिग्री से 40-45 डिग्री सैलिएंट पे धावा कर बोलना, मैंने ले में नौकरी किया है, 15 कदम तेज चलिए सांस फूल जाता था। मेरा कमांडिंग ऑफिसर बोलता था धीरे धीरे चलो, तेज मत चलो। ये हालत है। और उस पर धावा कर बोलना अप द हिल, जबकि डायरेक्ट फायरिंग आ रही है, वो माउंटेन टॉप पर बैठा है, उसको फायर ऑब्जर्वेशन का एडवांटेज है, और आप ऐसे अप द स्लोप जा रहे हैं, धावा कर बोल रहे हैं। कैन यू इमेजिन, संभव है ये क्या? लेकिन हिंदुस्तान की सेना ने क्या, वी आर फैंटम आर्मी, और उस फैंटम आर्मी को पिंजरे में बंद कर दिया गया था, ऑपरेशनल फ्रीडम नहीं दिया गया था। तो ये मनोबल बढ़ाता है, ये बहुत ही उल्लेखनीय चीज़ है। और इसीलिए वही नहीं, खाली मनोबल की बात मैं नहीं कर रहा हूँ, आप मिलिट्री इक्विपमेंट सप्लाई की बात कीजिए। आर्मी के जो एयरफोर्स में देवनाथ डिप्टो कहेगा कि हम ठीक बोल रहे हैं, जितने फाइटर जेट्स ऑथराइज है, 7 से 8 फाइटर जेट्स स्क्वाड्रन की कमी है। क्यों कमी है? लड़ेगा वायु सेना, लड़ेगी कैसे?
जी।
तो अभी तेजस आ रहा है, रफाल खरीदा गया, 12 साल ग्लोबल टेंडर हुआ था, क्यों नहीं सप्लाई ऑर्डर प्लेस हुआ? क्योंकि मलाई नहीं पहुंचा था। बहुत ब्लंटली बोल रहा हूं, मलाई नहीं पहुंचा था। और उस पर एक एंटिटी लिखा है री एग्जामिन। 12 साल के बाद फाइल पे आप फिर री एग्जामिन करते हो, तो 12 साल के अंडे बेच रहे थे। सवाल यह है, तो काफी फर्क है मनोबल में, मिलिट्री सप्लाई में, आत्मनिर्भर भारत में। आप देखिए आज बजट में 1 लाख समथिंग खाली इंडिजिनस इंडस्ट्री के लिए ये मार्क किया गया है। पहले क्या था, कुछ नहीं कर सकते। अब L and T, L and T, Mahindra and Mahindra, कितने लोग मिलिट्री इक्विपमेंट सप्लाई कर रहे हैं, मिसाइल बना रहे हैं लोग। ऐसा क्यों संभव है? क्योंकि डीआईबी, डिफेंस इंडस्ट्रियल बेस को जन्म, जन, मतलब जन्म नहीं दिया गया था, क्योंकि वही मलाई फैक्टर यहाँ बनेगा, इन लोकल इंडस्ट्री पैसा देगी कि नहीं भगवान जाने।
बिल्कुल, ये वो महत्वपूर्ण पॉइंट हैं जो आप बता रहे हैं। हमारे साथ देवनाथ जी भी जुड़े हुए हैं। देवनाथ जी, ये लाइव तस्वीरें लगातार हम दिखा रहे हैं, प्रधानमंत्री पहुंचे हैं, हौसला बढ़ा रहे हैं। साथ ही मैं जानना चाहूंगी, जब हम बात करते हैं जल थल और नभ की, तो तीनों का सहयोग किस तरीके से कंट्रीब्यूशन होता है, आपस में तालमेल रहता है, क्योंकि तीनों की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण है। किस तरीके से जब वॉर जैसी सिचुएशन होती है तो संभाला जाता है, जरा बताइएगा।
जी हाँ, किसी भी युद्ध के दौरान जल, थल, नभ को एक साथ युद्ध लड़ना पड़ता है। हमें बेसिक ट्रेनिंग के दौरान, चाहे वो नेशनल डिफेंस एकेडमी हो, एयरफोर्स एकेडमी हो या इंडियन मिलिट्री एकेडमी हो, इंटीग्रेशन के बारे में सिखाया जाता है, जॉइंटमैनशिप के बारे में सिखाया जाता है। और अब भारत सरकार ने उन्नीस सौ निन्यानवे की कारगिल कमेटी के रिपोर्ट के आधार पर बहुत बड़ा एक कदम लेते हुए जल, थल, नभ को एकीकृत करते हुए अब थिएटर कमांड कॉन्सेप्ट को जमीन पर रियलिटी बना दी गई है। बहुत जल्दी ही पश्चिम में पाकिस्तान की तरफ पाकिस्तान का एक पश्चिमी थिएटर कमांड बन रहा है और उत्तर की तरफ चाइना को फेस करते हुए लखनऊ में बेस्ड होगा थिएटर कमांड हेडक्वार्टर, वो बन रहा है। इसी तरह से समुंदर की तरफ नेवी का थिएटर कमांड बन रहा है। सबसे शानदार बात यह है कि हर कमांड में, हर थिएटर कमांड में जल, थल, नभ के उच्च अधिकारी और जितने कंट्रोलर्स होते हैं, प्रोग्रामर्स होते हैं, कॉन्सेप्ट विजुअलाइजर्स होते हैं, जैसे हम बोलते हैं ब्रिगेडियर रैंक हो गए, मेजर जनरल हो गए, एडमिरल्स हो गए, एयर मार्शल्स हो गए, वो मिलजुल कर काम करेंगे। तो भविष्य में आप देखेंगे कि जब भी युद्ध होगा दुश्मन थर्राएगा। क्यों? जब हम उस पर हमला करेंगे तो हमारी नेवी पानी की तरफ से हमला करेगी, थल सेना जमीन से हमला करेगी और ठीक उस क्षण में, उस मुहूर्त में, उस जगह पर वायुसेना हवा से हमला करेगी। Integration, jointmanship, theatre command. जी
बिल्कुल, और देखिए लगातार हम ये बात कर रहे हैं कि भारतीय सेना की ताकत, मजबूती किस तरीके से जो है वो बढ़ी है, लेकिन एसपी सिन्हा जी ये भी हम समझना चाहेंगे क्योंकि देखिए आज शौर्य का दिन है और इस मौके पर यह भी समझना होगा कि जब ऑपरेशन विजय चलाया गया था 25 साल पहले, उस समय जब हमने विजय हासिल की थी, इस विजय का टर्निंग पॉइंट उस वक्त क्या था?
टर्निंग पॉइंट था न्यूक्लियर ब्लफ जो पाकिस्तान का था, वो वाजपेयी जी ने न्यूक्लियर ब्लफ को एकदम उड़ा दिया। रात के ढाई बजे प्रेसिडेंट ऑफ अमेरिका फ़ोन करते हैं वाजपेयी जी को कि जनरल मुशर्रफ न्यूक्लियर ऑप्शन का सोच रहा है, तो मेरा ख्याल है आप युद्ध बंद कीजिए। वाजपेयी जी ने कहा मुशर्रफ को, जनरल मुशर्रफ को बता दीजिए आप कि हम मानसिक रूप से तैयार हैं, हम 20 टू 30 परसेंट हिंदुस्तान को राइट ऑफ करने के लिए तैयार हैं, लेकिन मैं आश्वासन देना चाहता हूं कि कल का सूर्योदय पाकिस्तान नहीं देखेगा। कहां गया न्यूक्लियर बम? कहां गया पाकिस्तान का न्यूक्लियर बॉम्ब? कहां गया जनरल मुशर्रफ? मुशर्रफ ये जो यहाँ हिंदुस्तान में बैठे हुए जयचंद, जो कुछ लोग बैठे हुए हैं जो बोलते हैं बात करो पाकिस्तान से, बात करो पाकिस्तान के, उसके पास न्यूक्लियर बॉम्ब है। ये न्यूक्लियर बॉम्ब जो जो दिवाली वाला फुलझड़ी फुलझड़ी होता है, वो फुलझड़ी से हम नहीं डरने वाले। वाजपेयी जी ने इसको टेस्ट कर लिया है। It is nothing, good for nothing, Diwali का फुलझड़ी है।
तो ये तो साबित हो गया। तो न्यूक्लियर ब्लफ को फॉल्स करना साबित।
जनरल सिन्हा, ये तस्वीर मैं चाहूंगी आप थोड़ा सा हमें बताएं, क्योंकि प्रधानमंत्री पहुंचे हुए हैं और एक टनल है जिसका उद्घाटन किया, जिससे जो हमारे सैनिक हैं उनको थोड़ी मदद मिलेगी, हेल्पफुल होगा। क्या है ये सर, कैसे हेल्पफुल?
देखिए ये टनल क्यों इंपॉर्टेंट है, मैंने खुद लेह में मैंने नौकरी किया है। हम लोग श्रीनगर से लेह की कनेक्टिविटी चार पांच महीने बर्फ ज़्यादा जमने से नहीं रहता था, रोड कनेक्टिविटी खत्म। तो मैं तो कई बार I L seventy six में गया हूँ, कई बार। तो ये सुरंग बनने से ये गेम चेंजर साबित होगा, क्योंकि जो 24 by 7 365 days connectivity होगी बिटवीन श्रीनगर एंड लेह, ये एश्योर्ड है। तो हम जो एडवांस विंटर स्टॉकिंग करते थे, और यदि यदि जंग छिड़ेगा तो एमुनिशन सप्लाई तो चाहिए, 24 बाई 7 चाहिए, कैश इवैक चाहिए, मिलिट्री इक्विपमेंट चाहिए, रिप्लेसमेंट चाहिए, ट्रुप्स चाहिए, राशन चाहिए, खाना वगैरह सब कुछ तो चाहिए। खाली I L seventy six load उठा लेगा क्या यदि जंग छिड़ा विंटर में? तो नहीं, नहीं उठा पाएगा। तो हम तो ऑलरेडी मतलब डिसएडवांटेज पोजीशन पर खड़े हैं। इससे क्या होगा कि अब जैसा मैंने कहा 24 by 7 365 days logistic supply assured. जब एश्योर्ड है, शक्ति कहाँ से मिलती है सेना को? मिलिट्री इक्विपमेंट से मिलती है, एमुनिशन से मिलती है, सभी सबसे मिलती है। ये एश्योर्ड कि कैजुवैक होगा तो उसकी उसकी जान बच जाएगी, इससे मोराल अप होता है। तो ये गेम चेंजर साबित होगा। ये पहले क्यों नहीं हुआ? जॉर्ज फर्नांडिस जी ने 73 स्ट्रेटेजिक रोड्स की कल्पना की थी 10-12।
की आवाज पहाड़ी के उस पार सुनाई देनी चाहिए। भारत माता की, भारत माता की। लद्दाख के लेफ्टिनेंट गवर्नर बीडी मिश्रा जी, केंद्रीय मंत्री Sanjay Seth, chief of defence staff general Anil Chauhan, तीनों सेनाओं के सेनाध्यक्ष, करगिल युद्ध के समय सेनाध्यक्ष रहे जनरल वीपी मलिक जी, पूर्व सेनाध्यक्ष जनरल मनोज पांडे जी, वीरता पुरस्कार प्राप्त सेवारत और सेवानिवृत्त सैनिकों, करगिल युद्ध के बहादुर वीरों की माताएं, वीर नारियां और उनके समस्त परिजन, सेना के बहादुर जवानों और मेरे प्रिय देशवासियों, आज लद्दाख की ये महान धरती कारगिल विजय के 25 वर्ष पूरे होने की साक्षी बन रही है।